Hello and welcome welcome back to my channel. मैं हूं अनिर्बान और मैं लेके आया हूं अर्ली मॉर्निंग काली माँ के गाइडेंस। और ये गाइडेंस हमेशा आपको मदद करेंगे आपके डे को बेहतर बनाने में, आपको ये गाइडेंस हीलिंग प्रोवाइड करेंगे। तो चाहे आप किसी भी धर्म के अंदर क्यों ना हो, माँ माँ होती है, माँ का कोई ऐसा सच रिलीजन नहीं होती है, क्योंकि सबका माँ एक ही है एंड हमारे जो सोर्स है वो माँ ही है। सो, इस गाइडेंस को आप एज अ साइन मान सकते हो, एज अ मीडियम मान सकते हो एंड इस गाइडेंस के थ्रू आप एनलाइटेंड हो सकते हो, आपको स्पिरिचुअल अवेकनिंग में मदद डेफिनेटली मिलेगा। Let's see, start कर देते। और मैं प्राइवेट रीडिंग वगैरह नहीं करता हूँ और ना ही मैं कोई यूट्यूब के सिवा और कहीं पे भी अवेलेबल हूँ। सो, सिर्फ यूट्यूब में ही वीडियो अपलोड कर रहा हूँ एंड मेरा कोई WhatsApp, कोई फेसबुक, कोई फ़ोन नंबर, कोई भी अलग प्रोफाइल नहीं है यूट्यूब के सिवा। तो फेक एंड स्कैम प्रोफाइल से बचिए। मैं कभी भी आपसे कांटेक्ट नहीं करूँगा क्योंकि मैं ऐसा नहीं करता हूँ। ओके, यहाँ पे ही सिर्फ आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करता हूँ, पूजा भी करता हूँ। तो चलिए let's see. ओम काली काली महाकाली काली के पापहारिणी धर्म कामर्थ मुखते देवी नारायणी नमस्ते। Let's see माँ आपके पास्ट को लेके क्या बोल रहे हैं अभी। और आपका पास्ट का मैसेज आया है अर्थ ऑफ काली। Now अर्थ मतलब क्या है? जीवन का अर्थ। सो, कहीं ना कहीं माँ आपको बोल रहे हैं कि आप धीरे धीरे अपने सोल पर्पस के करीब आ रहे हो। You know आपको पता चल रहा है कि क्या आपको करना चाहिए और क्या आपको नहीं करना चाहिए। जब आप अनकंडीशनल होके सोसाइटी के लिए, हम आपके परिवार के लिए या फिर आपके दोस्तों के लिए पूजा करते हो, ये सिंपल एक्ट एक बहुत बड़े सेल्फलेस एक्ट में बदल जाते हैं। You know जब आप लाइफ को बहुत सिंपल तरीके से देखते हो, जब आप ईगोइस्टिक नहीं हो जाते हो, जब आप ग्रीड एंगर को हटा के जीवन का असली सच ढूंढने की कोशिश करते हो, तब अर्थ काली माँ आपके लाइफ में आते हैं। अर्थ काली माँ जब आपके लाइफ में आते हैं तब सच्चाई को पता चलता है। अर्थ काली माँ अक्सर आपके पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर को कंट्रोल करते हैं। और माँ आपको बोल रहे हैं कि जो क्वेश्चंस का तलाश आप कर रहे हो, कहीं ना कहीं वो क्वेश्चंस आपके अंदर छुपा है, यानी कि जो सच्चाई को आप ढूंढ रहे हो वो सच्चाई आपको ढूंढ रहे हैं। अर्थ ऑफ काली माँ आपके लिए एक बहुत बेहतरीन मैसेज लेके आ रहे हैं और वो क्या है? वो है कि आपके पास सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। पास्ट में जो चीज़ आप नहीं अचीव कर पाए थे, पास्ट में जो चीज़ आप बहुत सोच के भी कुछ नहीं कर पाए थे, या फिर पास्ट में अगर आपको फेलियर आप आप हुए थे, या फिर आपको आ, बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हुआ था, मतलब आप बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हुए थे पास्ट में, I think उसको आप ओवरकम कर रहे हो। वहाँ देख रहे हैं कि आप रेजर शार्प होके आप हाई एक कॉन्शियस वैल्यू को लेके आप आगे बढ़ रहे हो, जिसको आ, मतलब जिसको आप कह सकते हो कि अभी आप एक एक खरा सोना बन गए हो, अभी आप एक डायमंड बन जा रहे हो। इतना प्रेशर आप झेले हो ना कि कोई वो प्रेशर नहीं झेल सकता है। इतना ज़्यादा डार्केस्ट डेज देखे हो ना कि लोग टूट जाएंगे, उसके बावजूद भी आप आगे बढ़ रहे हो, उसके बावजूद भी आप सोल अवेकनिंग का बात कर रहे हो, उसके बावजूद भी आप सोल के गोल का बात कर रहे हो। Now earth of Kali मतलब क्या है कि हर टाइम पे आपको चुनौतियों का सामना कर, करना पड़ता है और लाइफ बहुत टफ है, ओके। और you know आपके अंदर मान लो एक पावर सा छा जाता है कि आप करेंगे ही करेंगे, और वही पावर आपको एक दिन सक्सेसफुल बनाएंगे। माँ आपको वही बोल रहे हैं कि आप आप एक योद्धा हो, आपके लाइफ उतना आसान नहीं है, आप दूसरों के जैसे नहीं सोचते हो, आप कुछ अलग हो। लोग मिसअंडरस्टैंडिंग करते हैं उसके बावजूद भी आप प्यार करते हो, लोग आपसे छीन लेते हैं उसके बावजूद भी आप लोगों को प्यार बांटते हो, लोग आपको चीट करते हो उसके बावजूद भी आप विश्वास करते हो, प्यार टूटता है उसके बावजूद भी आप प्यार करते हो। तो कहीं ना कहीं ये जो इमेज है, ये इमेज आपके सोल को दर्शाता है। एक तरफ आप हो एक डिवाइन फेमिनाइन जो नर्चरिंग, सबको प्यार करते हैं, सबके लिए केयर करते हैं, दूसरी तरफ आप एक डिवाइन मैस्कुलाइन जो एक प्रॉपर लीडर है, जो एक फादर फिगर है, सबको प्रॉपर तरीके से काम को बांटते हैं, सबके अच्छाई के लिए सोचते हैं, सच को मानते हैं, एंड इसके कॉम्बिनेशंस पे आप बढ़ रहे हो। So now earth of Kali आपको यही मैसेज दे रहे हैं कि हाल ही में जो डिसीजंस आप लिए हो या फिर जो स्पिरिचुअल वर्क कर रहे हो या फिर जिस तरीके से आप अपने सोल पर्पस के बारे में सोच रहे हो, जिस तरीके से आप डिसीजंस ले रहे हो, वो बहुत सही जा रहे हैं। माँ फिर भी एक चीज़ का एडिट कर रहे हैं और वो है कि बार बार ये जो आप फ्यूचरिस्टिक सोचते हो ना कि फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में क्या करना सही होगा, क्या करना गलत होगा, ये जो क्या, क्यों, कैसे, ये क्वेश्चंस ना आपको कई कबार आपके सोल पर्पस को फॉलो uh, नहीं करने देते। Like tried and trust path her time पे आपके लिए गुड uh, नहीं होता है, हर टाइम पे आपके लिए उपयुक्त नहीं होता है। ट्राइड एंड ट्रस्ट पाथ उन लोगों के लिए है जो लोग एक कंफर्टेबल लाइफ लीड करते हैं, बट आपके लिए कंफर्ट कभी भी नहीं था। आपको माँ बोल रहे हैं कि जब तक ना आप नई चीज़ को देखेंगे, जब तक ना नए चीज़ को आप एक्सपीरियंस करेंगे, जब तक आप नई चीज़ को अपनाओगे, तब तक आपको कैसे पता चलेगा कि जीवन का अर्थ क्या है। सो, अगर अभी भी आप सोच रहे हो कि कब होगा, कैसे होगा, क्यों आप करेंगे, क्या वो पॉजिटिव होगा या फिर क्या नेगेटिव होगा, ये सारे चीज़ माँ के हाथ में है। कितना भी छोटा काम क्यों ना है, अगर माँ का आशीर्वाद उस काम पे रहते तो वही छोटा काम बहुत बड़ा काम में बदल जाते हैं। और कितना भी बड़ा काम क्यों ना है, अगर माँ का आशीर्वाद नहीं रहता है तो वो कभी ग्रो नहीं कर पाते। तो कहीं ना कहीं ये टोटल सरेंडरिंग की ज़रूरत है। जितना छोटा काम हो, जितना यूनिक काम हो, जितना अलग काम हो, बट वो आपके सोल पर्पस है। और एक बार अगर कोई पर्सन अपने सोल पर्पस के साथ अलाइन हो जाते हैं तो वो उसका विकास जो होता है ना, उसका जो ग्रो होता है ना, ग्रोथ होता है ना, वो सभी ये पूरे दुनिया देखते हैं उस ग्रोथ। तो माँ वही बोल रहे कि फ्यूचर के बारे में टेंशन मत करो, क्योंकि फ्यूचर माँ के हाथ में है। जितना डेडिकेटेड रह के आप काम करोगे, जितना ज़्यादा सीखोगे, जितना ज़्यादा पढ़ोगे, जितना ज़्यादा नॉलेज गेन करोगे, उतना ज़्यादा बेहतर है। सो अभी प्रॉफिट के बारे में मत सोचो, अभी सीखिए, बहुत कुछ चीज़ है सीखना है आपको, बहुत कुछ चीज़, और आप सीख सीख रहे हो। जीवन का शिक्षा तो आपको मिल ही रहा है, साथ ही साथ माँ देख पा रहे कि कोई नए टॉपिक, कोई नए लर्निंग हो सकता है, ये Tarot हो सकता है, स्पिरिचुअल कुछ चीज़ हो सकती है, या फिर हो सकता है कि आप सीखने के लिए कोई डिसीजंस ले रहे हो, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हो सकता है, क्रिएटिविटी हो सकता है। You know जब आप लर्निंग मोड में चले जाते हो ना, तब पूरे यूनिवर्स आपको बहुत सारे सारे इंफॉर्मेशंस दे रहे हो, मतलब देते हैं। तो वैसे ही माँ आपको बोल रहे हैं कि आपको लर्निंग मोड को एक्टिव करना है, लर्निंग मोड पे जाना है, और हो सकता है ऑलरेडी आप लर्निंग मोड पे हो। सो, जो भी रियलिटी चेक आपको मिला है, जो भी पास्ट के एक्सपीरियंस आप देखे हो, अब वो काम आएगा। तजुर्बा, आपका जो एक्सपीरियंस है अब वो काम आएगा। माँ बोल रहे हैं कि फोकस ऑन your goal, चाहे गोल कितना भी डरावना क्यों ना लग रहा है, चाहे आपको कोई भी विक्ट्री का नाम और निशान नहीं दिख रहा है, जय का, जीत का, उसके बावजूद भी आप अपने सोल पर्पस को फॉलो करते जाओ, क्योंकि यही वो चीज़ है जो आपको फ्यूचर, जो आपके पास्ट, जो आपके प्रेजेंट को एक बहुत एक एक प्रॉपर अलाइनमेंट पे लेके आए आ, आएंगे। कहीं ना कहीं अलाइनमेंट का बात है तो अर्थ ऑफ kali आपको बोल रहे हैं कि आपकी चक्रा बैलेंस्ड है। अर्थ ऑफ kali आपको बोल रहे हैं कि जो मंत्र आप चैंट कर रहे हो वो सही तरीके से चैंट कर रहे हो। अर्थ ऑफ kali आपको बोल रहे हैं कि आपको बाहर के प्रोटेक्शंस के नहीं, रैदर अंदर के डिसिप्लिन की ज़रूरत है। डिसिप्लिन चाहिए, डेडिकेशन चाहिए, कंटिन्यूअस एफर्ट की ज़रूरत है, हार्ड वर्क की ज़रूरत है। और ये सब इतना आसानी से नहीं होगा। अगर कोई अच्छा हैबिट आप बनाना बनाने की कोशिश कर रहे हो तो उसके लिए आपको और ज़्यादा स्ट्रिक्ट होना होगा। पास्ट में जो गलती की हो उसको अगर आपको आप नहीं करना चाहते हो तो और भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाइए। पास्ट के मिस्टेक्स के करीब तक मत जाइए। लाइक आपको एक एक हेल्दी बाउंड्री ड्रॉ करनी है। लोगों को कहने दीजिए, लोगों को मिसअंडरस्टैंड करने दीजिए, लोगों को जज करने दीजिए, आप उनके मामलों में मत जाइए, आप उनको ठीक करने के लिए मत जाइए, आप उनको करेक्ट करने के लिए मत जाइए, आप खुद चेंज हो जाइए, आपको देख के ये लोग चेंज हो जाएंगे। सो, वैसे ही पास्ट के कुछ मैटर्स को लेके माँ बोल रहे हैं कि बी वेरी केयरफुल। बहुत सारे लोग आपके पास्ट में आपको अंडर एस्टिमेट किए है, अभी वही लोग आपको अब सम्मान दिखाएंगे। एक, एक ये लोगों का धर्म है, ऐसे ही है लोग, ऐसे ही है सोसाइटी। बट इससे अपने स्पिरिचुअल ईगो को बढ़ावा मत दो। स्पिरिचुअल ईगो हमेशा आप हटा के रखो खुद, मतलब खुद के ऑरा से। You really need to cut this thing off. You really need to stop wishful thinking. Like आप ऑलरेडी पावरफुल हो, बट इसके बावजूद भी आपको पावर के बारे में कोई भी कुछ भी सोचना नहीं है। जो भी पावर है वो माँ आपको दे रहे हैं, फ्यूचर में भी माँ देंगे, एंड आप एक एक ट्रू स्पिरिचुअल पर्सन बनेंगे एंड लोगों की ज़िंदगी को आप बदल देंगे। यस, आप एक स्पिरिचुअल मेंटर भी बनो बनोगे, आप एक स्पिरिचुअल गुरु हो एंड ऑफ कोर्स आपके Ancestors एंड गुरु का आशीर्वाद आपके सर पे है। यही ब्लेसिंग्स लेके आप आगे बढ़ते रहे। सिर्फ आपका गोल होना चाहिए आपके सोल पर्पस और कुछ भी नहीं। ओके, let me सी माँ और क्या मैसेज आपको दे रहे हैं। Okay, the next message you have got, oh my God, Bhuvaneshwari माँ। ना भुवनेश्वरी माँ आपको यही बोल रहे हैं कि लाइफ में एक ग्लोरियस मैनिफेस्टेशंस की तरफ आप जा रहे हो। और ये क्यों? जब आप डिज़ायर को सिर्फ मटेरियलिस्टिक बॉडी का डिज़ायर नहीं, जब आप डिज़ायर को बॉडी, माइंड एंड स्पिरिट के डिज़ायर में बदल देते हो, जब आप एक एक Collective कॉन्शियसनेस के साथ साथ एक स्पिरिचुअल बेनिफिट की तलाश में चलते हो, तब जाके भुवनेश्वरी माँ आ जाते हैं। भुवनेश्वरी मतलब the mother of the whole earth, या फिर आप बोल सकते हो Bhuvaneshwari the goddess of earth, like जो इस इस धरती को देखते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। भुवनेश्वरी माँ का जो उज्ज्वल, वो इतनी उज्ज्वल है कि थाउजेंड सन से भी ज़्यादा। सो डेफिनेटली लाइफ में ब्राइटनेस जब आते हैं ना, तब आपको पता चलता है कि ओके, क्या क्या चीज़ें छुपा था आपके अंदर, क्या क्या हिडन टैलेंट्स था आपके अंदर, क्या क्या हिडन क्रिएटिविटी छुपा था आपके अंदर, कौन से हिडन फियर आपके अंदर था, कौन से होप के बारे में आप नहीं सोच रहे थे। तो दरअसल आज एक brilliant idea, brilliant directions, brilliant habit generate हो जाएगा। घर में uh, लोग आ सकते हैं, आपका तारीफ लोग कर सकते हैं, आपके बारे में अच्छे अच्छे बात बोल रहे हैं लोग। भुवनेश्वरी माँ यही आपको बोल रहे कि बहुत स्ट्रगल आप देखे हो, अब आपके लाइफ आज से इस न्यू मून से एक बहुत बढ़िया डेवलपमेंट आ रहा है। डेफिनेटली एक अच्छे फेज में आप जा रहे हो। जॉब बोलो, पैसा बोलो, रिलेशनशिप्स बोलो, यहाँ पे ओवरऑल तो एक एक ग्रेजुअल डेवलपमेंट आ ही रहा है। बट साथ ही साथ अक्सर क्या होता है कि बुरे कर्मा की वजह से, मिस अलाइनमेंट की वजह से कुछ चीज़ आप सोच के भी कर नहीं पाते हो। अब भुवनेश्वरी माँ आके वही चीज़ को कंप्लीट कर रहे हैं। सो जो भी पेंडिंग टास्क था, ओके, जो भी वीक स्पॉट था, उसको माँ हटा दे रहे हैं। एंड भुवनेश्वरी माँ आपको स्पिरिचुअली प्रोटेक्शंस प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे कि क्या होता है कि स्पिरिचुअल वर्ल्ड में बहुत डिफरेंट डिफरेंट एंटिटीज रहते हैं, लोग अपने स्वार्थ के लिए यूनिवर्स को मैनिफेस्ट करते हैं।
एंड यूनिवर्स को मैनिपुलेट भी करते हैं। सो लाइक क्या है कि हो सकता है माँ देख रहे थे कि आप बहुत मेहनत कर रहे थे, but because of some negative energy वो मेहनत रंग नहीं लेके आ पा रहा था, वो मेह वो मेहनत फुलफिल नहीं हो पा रहा था, आप अपने गोल के करीब नहीं जा पा रहे थे या फिर रुक जा रहे थे या फिर भटक जा रहे थे। You know जो क्लियर कट सत्य है वो आपके सामने आ रहा है। सो, आज माँ बोल रहे हैं कि स्ट्रेट फॉरवर्ड जीतेंगे आप, जो आंसर्स आपको चाहिए था वो मिलेगा। सोल डेवलपमेंट ग्रेजुअली आपको दिख जाएगा कि धीरे धीरे आप ग्रो कर रहे हो। घर में सबका तबीयत ठीक होगा। एक एक इशू था जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा चिंतित थे, जिसके बारे में आप माँ से क्वेश्चंस मांग रहे थे कि वो पर्टिकुलर चीज़ में क्या होगा, उस पर आपके फेवर में जाएगा, चाहे वो लीगल इशू हो, चाहे वो रिलेशनशिप इशू हो। कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है। आप सपने में भी नहीं सोचे थे कि आप इतना बड़ा डिसीजंस लेंगे या फिर इतना बड़ा काम करेंगे। आज कुछ आप ऐसे काम करने वाले हो या फिर ऐसे चीज़ के बारे में सोचने वाले हो। You are literally evolving. आप एक बेटर पर्सन बन रहे हो, आप लोगों के लिए सोच रहे हो और ये इतना आसान नहीं होता है। भुवनेश्वरी माँ आपके लाइफ में एक ब्राइटर साइड के बारे में बोल रहे हैं और वो ब्राइटर साइड क्या है? अक्सर आप खुद को अंडर एस्टिमेट करते थे because of your livelihood. हो सकता है कि आप बहुत ही आ, मतलब ब्रोकन चाइल्डहुड आपका था या फिर बचपन से आपको लोग कंट्रोल किए, बैड पेरेंटहुड या फिर बैड मेंटर, लाइक गलत एडवाइस आपको दिए हैं, लोग एक्सप्लॉइट किए हैं आपको, लोग आपसे आपका पर्सनालिटी को छीन लिए थे, लोग आपको यूज़ करके छोड़ दिए थे। Now Bhuvaneshwari माँ आपके सामने लेके आ रहे कि जिस तरीके से लोग आपको छोड़ दिए थे, जिस तरीके से लोग आपको एक्सप्लॉइट किए थे, अब वही लोग पछताएंगे, वही लोग आपके सक्सेस देखेंगे। तो आज डेफिनेटली आपके सामने एक ऐसा ऑप्शंस या फिर ऐसा अपॉर्चुनिटी आ रहा है जहाँ पे आपको मौका मिलेगा अपने बारे में बोलने के लिए, जहाँ पे लोगों को देखने का मौका मिलेगा कि आप कितने अच्छे से काम कर रहे हो, जहाँ पे लोग देखेंगे कि आप कितना कॉन्शियस हो, जहाँ पे लोग देखेंगे कि कितना मैच्योर आप हो गए हो। जिस तरीके से वो आप मतलब ये सारे लोग आपको सोचते थे, आपके पेरेंट्स आपको सोच, सोचते थे, अभी उनका सोच बदल जाएगा। भुवनेश्वरी माँ आपको जिता रहे हैं, भुवनेश्वरी माँ आपको एक ऐसे लाइफस्टाइल मेंटेन करने के लिए बोल रहे हैं जो सात्विक हो, जो आपको you know सदा सच सच्चाई के राह पे चलने में पुश करे। एंड आप धीरे धीरे ना वही मतलब आप अपने परमात्मा के आवाज़ को सुन सकते हो। आज आप कुछ ऐसे ही डिसीजंस लेने वाले हो, कुछ ऐसे ही अनकंडीशनल काम करने वाले हो या फिर किसी को कुछ दान करने वाले हो, जिससे क्या होगा ना कि लोग सोचेंगे कि आप कितना महान हो, आप कितना दयालु हो, आप कितना ऑनेस्ट हो।
क्योंकि आपके ऑनेस्ट ओपिनियन की वजह से किसी का ज़िंदगी बदलने वाला है and at the same time हो सकता है कि कोई आपकी ज़िंदगी बदलने के लिए आ रहे हैं। रिकन्सिलिएशंस हो सकता है, आउट ऑफ the blue एक बहुत बढ़िया सरप्राइज आपको मिल सकता है। You know आप सपने में भी नहीं सोच सकते हो कि इतना अच्छा हो सकता है, वो आज हो सकता है। ना भुवनेश्वरी माँ आपको हमेशा एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि जितना ज़्यादा आप माँ के करीब रहेंगे उतना ज़्यादा सरप्राइज आपको मिलेगा। नाउ क्या हो जाता है कि हम लोग मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में ना खो जाते हैं। हम लोगों को पूरे दिन सेलिब्रेट करना है, हम लोगों को पूरे दिन मिरेकल्स चाहिए, हम लोगों को every three sixty five days ही बहुत अच्छा चाहिए। बट हम लोग ये नहीं जान पाते हैं कि जब तक ना हम डार्केस्ट डेज को देखेंगे तब तक हम माँ के महिमा को नहीं समझ पाएंगे। तो क्या है कि जब हम रोते हैं तब हम माँ के पास जाते हैं और माँ से मदद मांगते हैं, और जब हम लोग कुछ हम लोगों को मिल जाता है तब वो पूरे क्रेडिट हम खुद ले लेते हैं। एंड भुवनेश्वरी माँ वही आपको बोल रहे हैं कि ये जो सक्सेस एंड फेलियर है, it's it's so so simple, but ये सिंपल चीज़ को भी लोग भूल जाते हैं। अक्सर ये एक चीज़ के पीछे भागते रहते हैं और बाकी सारे चीज़ों को छोड़ देते हैं। लाइक like, जैसे कि स्पिरिचुअल पावर मतलब लोगों को पर्सनल पावर को बहुत ज़्यादा, मतलब उस पर ज़्यादा फोकस जाते हैं। स्पिरिचुअल पावर मतलब आप अपने समाज को बेहतर बना सकते हो, देश को बेहतर बना सकते हो, दुनिया को बेहतर बना सकते हो, आप अनकंडीशनली खुद को चेंज कर सकते हो। स्पिरिचुअल पावर मतलब ये नहीं कि दूसरों को कंट्रोल करना, नेचर के खिलाफ जाना, तंत्र क्रिया करके कुछ खुद को महान दिखाना, खुद को पावरफुल दिखाना, ये गलत है। सो, भुवनेश्वरी माँ आपको क्या कर रहे हैं, आपको डिफरेंट रिलेम के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। डिफरेंट रिलेम मतलब जहाँ पे आपके Ancestors रहते हैं, जहाँ पे डेटीज रहते हैं, जहाँ पे आपके सोल को सुकून मिलता है। ओके, इस दुनिया से अलावा भी बहुत सारे यूनिवर्स है, मल्टीवर्स जिसको हम कहते हैं। अब भुवनेश्वरी माँ आपको मल्टीवर्स पे लेके जाते हैं। तो जब आप मेडिटेट करते हो ना, ये ये रीडिंग, ये स्पेसिफिक पार्ट जो लोग मेडिटेट करते हैं उनके लिए, जब आप मेडिटेट करते हो तब आप देखोगे कि कई कबार आप महाकाश को, जो यूनिवर्स है उसको विजुअलाइज करते हो, या, या फिर कई कबार आप माँ का मूर्ति को विजुअलाइज करते हो, कई कबार आप एक अलग जहाँ पे चले जाते हो, अलग जोन पे चले जाते हो, और उस टाइम पे भुवनेश्वरी माँ आपको लेके जाते हैं एक यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स पे। और अब क्या हो रहा है कि भुवनेश्वरी माँ आपके लाइफ में जितना डार्क स्पॉट है उसको रिमूव करके आपको मेडिटेशंस के थ्रू कुछ सच्चाई को दिखाएंगे। सो डेफिनेटली आपको दिख पाएगा फ्यूचर, आपको पता चलेगा कि फ्यूचर में क्या हो रहा है। जिस तरीके से आप मेडिटेट कर रहे हो, जिस तरीके से माँ को आप आ, माँ से मदद मांग रहे हो, माँ ठीक उसी तरीके से आपके सामने आके आपके क्वेश्चंस का आंसर देंगे, आपके हाथ पकड़ के वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे लेके जाएंगे। नाउ भुवनेश्वरी माँ सूर्य है, स्पिरिचुअल सन है। तो क्या होता है कि dark night of the soul phase से जब आप जाते हो तब यूनिवर्स बहुत कुछ चीज़ों को छीन लेते हैं, आपको तोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि आप आपके ईगो, कार्मिक बैगेजेस, आपके गलत कर्मा, गलत थॉट्स, ये सब जब रिमूव होता है ना तब लोग हिल जाते हैं। लोगों को लगता है कि भाई सब कुछ खो गया। यस, सबको एक ना एक दिन स्पिरिचुअल जर्नी में सब कुछ खोना पड़ता ही है और उसके बाद जाके स्पिरिचुअलिटी समझ में आता है। नाउ यहाँ पे बात वही है, शायद सब कुछ खो के बैठे हो और ये वीडियो देख रहे हो एक उम्मीद लेके, और वो उम्मीद ही है भुवनेश्वरी माँ जो आपको नेक्स्ट डे पे जाने के लिए कहते हैं, जो आपको बोलते हैं कि नेक्स्ट डे पे आपको कुछ अच्छा होने वाला है, जो आपको बोल देते हैं कि अब होगा अच्छा, बहुत हो गया बुराई, अब अच्छा होगा। सो, आपके अंदर के जो डार्कनेस है, जो एंजाइटी है, जो ओवर थिंकिंग आप कर रहे हो, वो खत्म कर दे रहे हैं माँ। उम्मीद लेके आ रहे हैं, होप लेके आ रहे हैं, डर को खत्म करके, और एक प्रॉपर ट्रांसफॉर्मेशन आप महसूस कर पाओगे। ओके, let's see और क्या फ्यूचर में दिख रहा है। एंड वाओ, काली तंत्रिका। नाउ काली तंत्रिका और आज अमावस्या के साथ एक बहुत गहरा संजोग है। काली तंत्रिका माँ क्या करते हैं, सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। सो डेफिनेटली माँ को पता है कि नेगेटिव गॉड से आप परेशान हो, नेगेटिव लोगों से परेशान हो, जो जो रास्ता आप चुने थे अभी आपको लग रहा है कि वो सही नहीं है। डेफिनेटली जब आपको ब्रेक थ्रू मिलता है तब आप शॉक्ड हो जाते हो कि ऐसे कैसे किया। आज कुछ ऐसे ही होने वाला है, आज कुछ ऐसे रास्ते को आप छोड़ोगे जो जिसको शायद आप बहुत अहमियत दे रहे थे, क्योंकि आप उस टाइम पे कैटरपिलर थे, अभी आप बटरफ्लाई बन गए हो, आपके नज़रिया बदल गए हैं, आपके सोल पर्पस में चेंजेस आए हैं, आपके अंदर बहुत चेंजेस आए हैं। सो यहाँ पे डेफिनेटली माँ बोल रहे कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थे, आपको समझ में नहीं आ रहा था कि किसको चूज़ करे, आप आप डायरेक्शनलेस हो गए थे, आपको डायरेक्शंस चाहिए था। ना माँ आपको डायरेक्शंस लेके आ रहे हैं आपके सामने, और वो डायरेक्शंस क्या है, किसी भी कंडीशंस पे फेमिनाइन प्रिंसिपल को आपको डाउनग्रेड नहीं करना चाहिए। फेमिनाइन प्रिंसिपल मतलब जो आप जानते हो, जो जो रास्ता आपको लगता है वो सही है, जहाँ पे आपको रिस्पेक्ट नहीं मिलता है, जहाँ पे अब्यूज हो जाता है, जहाँ पे कंट्रोल किया जाता है, जहाँ पे मैनिपुलेट किया जाता है, जहाँ पे अपने स्वार्थ के लिए किसी और को इंसल्ट किया जाता है, वो टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी हमेशा हमेशा के लिए बाहर होना चाहिए लाइफ से। तो आप किसी भी हाल पे एक टॉक्सिक पर्सन को सपोर्ट नहीं कर सकते हो एंड खुद के अंदर के टॉक्सिसिटी को सपोर्ट नहीं कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि आप you know गुस्से में आ रहे हो, बहुत इंटेंस गुस्सा है, इंटेंस दर्द है, तो आपको समझना है कि नहीं, ये आपके सोल पर्पस नहीं, ये ये काल के जो चक्र है ये आपको करवा रहे हैं, ये माया मोह आपको करवा रहे हैं। आप गुस्से में आ रहे हो, क्यों गुस्से में आ रहे हो? Because आपके अंदर एक एक्सपेक्टेशंस था और वो विशफुल थिंकिंग की वजह से ही वो एक्सपेक्टेशंस आपके अंदर क्रिएट हुआ था। काली तंत्रा अलग है। काली तंत्रा मतलब क्या है कि समय को कोई कंट्रोल नहीं कर सकते, समय किसी के लिए वेट नहीं करते, समय बहते रहते हैं, मतलब ये ऑलवेज समय बह रहा है और उस समय के साथ साथ आपको बहना पड़ेगा। अगर कुछ चीज़ नहीं हो रहा है तो चीज़ को बदलना चाहिए या फिर आपको समय के साथ आगे बढ़ना चाहिए। आ, आज माँ बोल रहे कुछ आ, कुछ ऐसे चीज़ें हैं जिसको आप बहुत कोशिश किए, उसके बावजूद भी you know वो टॉक्सिसिटी ख़त्म नहीं हुई। आज शायद उस चीज़ को आपको रिलीज़ करना है। काली तंत्रिका, काली को मैनिपुलेट नहीं कर सकते हो, काली को काली समय को मैनिपुलेट नहीं कर सकते हो। सो डेफिनेटली यहाँ पे बात आते है कि रिलीज़ कीजिए। कुछ ऐसे चीज़ को आप अट्रैक्ट कर रहे हो कि वो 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 आपके लिए सही नहीं है। आज है अमावस्या, काली तंत्रिका मतलब उस चीज़ को अट्रैक्ट ही मत करो। आप उस चीज़ को अट्रैक्ट नहीं कर रहे हो, आप काली माँ को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हो, जो कि जो जो इम्पॉसिबल है। और क्या होता है कि सही टाइम पे सही चीज़ ही होंगे, उसके पहले नहीं, उसके बाद में नहीं। सो, आप बहुत इम्पेशेंट हो, आप बहुत घबरा घबराओ घबरे मतलब क्या मैं बोलूँ, you are very scared, घबराहट हो रही है आपके अंदर एंड आपको लगता है कि अब अगर नहीं होगा तो कभी नहीं होगा, अगर अगर अभी नहीं कुछ करेंगे तो कभी नहीं करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं। आप आप ठहर जाइए, अब वेट कीजिए, वेट एंड वॉच कि चीज़ें किस तरीके से इवॉल्व हो जाते हैं। आप जल्दबाजी मत कीजिए। टाइट स्केड्यूल अगर आप रखे हो तो कुछ नहीं हो सकता है। आपको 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 कुछ चीज़ को छोड़ देना है समय के साथ। ओके, माँ वही चीज़ बोलते हैं कि स्पिरिचुअल पर्सन होने के नाते आपको बैठना है, देखना है, सोचना है, फील करना है, महसूस करना है एंड तब जाके चीज़ों चीज़ को आप देखेंगे कि डेवलप हो रहे हैं। अगर आप करते रहोगे काम, क्योंकि ये हमारे एक बहुत ही ख़राब सिस्टम है हमारे अंदर कि हम हमेशा बिजी रखना पसंद करते हैं खुद को। कोई वीडियोस देख रहे हैं, कोई कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं, कोई कुछ ना कुछ बोल रहे हैं, किसी ना किसी के साथ बात कर रहे हैं। ये चीज़ बहुत बहुत गलत है। आपको स्टैंड स्टिल खुद को रख के चीज़ों को छोड़ देना है।
Well well, ये जो ओवर एक्टिविटी है ना, ये ओवर एक्टिविटी स्पिरिचुअल लाइफ में बहुत ऑब्स्टिकल्स क्रिएट करते हैं, क्योंकि आप कंसंट्रेट नहीं कर पाते हो, आप फिकल माइंडेड हो जाते हो, आपका माइंड घूमता है, घूमता रहता है और कहीं पे भी आप एक जगह पे बैठ नहीं सकते हो। तो मेडिटेशंस के टाइम पे जाहिर सा बात है कि सिंपल सा बात है कि लाइक आप फोकस नहीं कर पाते हो, आपका मन इधर उधर इधर उधर घूमता है, because you are seeing contents, you are listening too many things, you are focusing too many things. एक टाइम पे बहुत कुछ करना पड़ रहा है, डेडलाइन है, क्या करना चाहिए? जितना तक हो रहा है उतना तक आप करिएगा, बट इसका मतलब ये नहीं कि आप एकदम छोड़ छाड़ के बैठ के आप बोल देंगे कि नहीं इतना ही तक मैं कर सकता हूँ। No, what I am trying to say कि आपको पता है कि कितना हद तक आप हेल्दी वे में काम कर पाओगे और कौन सी चीज़ आपके लिए उतना ज़रूरी नहीं था बट फिर भी आप करना चाहते हो फॉर the extra thing. मान लो आपको पता है आपका बॉडी परमिट कर पाएंगे दस घंटे के काम, दस घंटे आप काम कर लिए, उसके बाद आप बोल रहे हो कि नहीं बाकी तीन चार घंटे अगर मैं वेस्ट करूंगा तो मेरे को और जो एक्स्ट्रा मनी था वो नहीं मिलेगा। Now as a spiritual person आपको वो एक्स्ट्रा मनी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि माँ को अगर आप विश्वास करते हो, अपने तंत्र को अगर आप विश्वास करते हो, तो वो एक्स्ट्रा मनी आपको मिल जाएगा एज अ बेनिफिट। समझ में आया? लाइक like, हमेशा ऐसा जरूरी नहीं है ना कि मेरे को वो पैसा चाहिए, क्योंकि पैसा को माँ कैसे देखते हैं? बेनिफिट। तो मान लो कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हो एक डॉलर, टेन डॉलर्स। अब अगर वो टेन डॉलर्स के बेनिफिट आपको मिलते हैं तो बेसिकली मैनिफेस्टेशन सक्सेसफुल। मान लीजिए कि आप एक जॉब को मैनिफेस्ट कर रहे हो और आपको अगर सेम किस्म के एक प्लेटफॉर्म मिलता है जहां पे आप सीख भी सकते हो एंड कमा भी सकते हो, तो हो गया आपका मैनिफेस्टेशन। सो क्या हो जाता है कि आप आप प्यार को मैनिफेस्ट कर रहे हो। अब प्यार मतलब सिर्फ वो प्यार नहीं है कि जिसपे सिर्फ बॉयफ्रेंड एंड गर्लफ्रेंड हो, प्यार मतलब एक एक दोस्त भी आपको मिल सकता है, because the concept of love is different. तो यहाँ पे काली तंत्रिका वही बोल रहे हैं कि आप लोग जो मैनिफेस्ट करते हो, आप लोगों को खुद पता नहीं कि क्या है मैनिफेस्टेशंस। सो बेटर यही है कि आज अगर आप इस न्यू मून के डे पे सिर्फ रिलीज करोगे आप चीज़ों को, release, you if if you are going to release your bad attachment, if you are gonna release your impatience, if you are gonna release your toxicity, तब जाके माँ आपको कुछ दे सकते हैं। In order to receive you have to release.
काली तंत्रिका माँ आज आपको वही बोल रहे हैं कि इस न्यू मून पे कॉर्ड कटिंग कीजिए, इस न्यू मून पे स्पिरिचुअल क्लींजिंग कीजिए, इस न्यू मून पे आपके अंदर के जो भी नेगेटिविटी है उसको रिलीज कीजिए, इस न्यू मून पे आप फ्री हो जाइए, इस न्यू मून पे आप माँ को ट्रस्ट कीजिए, इस न्यू मून पे जो माँ आपके लिए सेट किए है उसको फॉलो कीजिए एंड टाइट स्केड्यूल मत रखिए, फील कीजिए, इस न्यू मून को फील कीजिए, because this is very very important. बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे थे आप, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। सिर्फ प्रॉफिट को देख के आप आगे नहीं बढ़ सकते। प्रॉफिट के साथ साथ आपका हेल्थ है, आपका माइंड है, आपकी स्पिरिट है, ये सारी चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। सिर्फ प्रॉफिट ही आपको सुबह उठ के एक ही चीज़ सोचना नहीं है कि सिर्फ मेरे को प्रॉफिट अर्न करना है, नो, आपको स्पिरिचुअली एंड प्रैक्टिकली एक बैलेंस्ड लाइफस्टाइल मेंटेन करना है। और काली तंत्रिका वही बोल रहे हैं कि अगर आप चाहते हो कि आपके सात्विक, राजसिक एंड तामसिक ये तीन गुण में एक एक बैलेंस स्टेट पे रहे, तो आपको कहीं ना कहीं कुछ चीज़ को अपने आप हो मतलब छोड़ देना है और उस चीज़ को देखना है कि कैसे वो चीज़ डेवलप कर जाते हैं। लाइक कुकिंग के टाइम पे हम जो कर, हम जब करते हैं कुछ पका के उस चीज़ को छोड़ देते हैं और वो ऑटोमेटिक बॉयल हो जाते हैं। वैसे ही आज आपका अप्रोच वही होना चाहिए और स्पेशली इस न्यू मून में आपका अप्रोच वही होना चाहिए आने वाले फिफ्टीन डेज में, because कुछ चीज़ें ऐसे हैं जो अभी पॉसिबल नहीं है और अभी आप एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो अभी हो जाए। नो, वो चीज़ होगा, डेफिनेटली होगा, बट उस चीज़ के लिए परफेक्ट टाइमिंग की ज़रूरत है, परफेक्ट पेशेंस की ज़रूरत है एंड माँ के आशीर्वाद की ज़रूरत है, और वो चीज़ तब जाके सक्सेसफुली आपके पास आएंगे। बट अगर अब भी आपको चाहिए वो चीज़ आधा अधूरा मिलेगा और वो लॉन्ग टर्म बेसिक पे आप यूज़ नहीं कर पाएंगे और लॉन्ग टर्म बेसिक पे नहीं रहेंगे। सो, अगर मान लीजिए कि आप रिकन्सिलिएशंस मांग रहे हो, होने दीजिए, जितना हो रहे उसको एक्सेप्ट कीजिए, वो होगा, वो डेफिनेटली वर्क करेगा, डेफिनेटली चीज़ें आपके फेवर पे जाएगा। और काली तंत्रिका यही है कि आपके अंदर काली है, तो तंत्र मतलब जब आप खुद को समझते हो तब आप काली तंत्र को भी समझते हो। Definitely you need to take care of your body, you need to take care of your mind, you need to take care of your soul. इसी के साथ इस रीडिंग को खत्म कर रहा हूँ। आप लोग कमेंट सेक्शन पे लिख दीजिएगा जय माँ काली तंत्रिका एंड इस वीडियो को शेयर कीजिए, हैशटैग दीजिए माँ काली Tarot अनिर्बन एंड आप लोग प्यार कीजिए ऐसे ही, सपोर्ट कीजिए ऐसे ही। All the very best, bye bye, take care.